लेकिन आज मर्कज के उस साज़िश के नतीजे में हम मजबूर हुए एकी प्रैटफोर्म पर आने पर हमने कहाँ यह मौका नहीं है कि हम आपनी छोटी सियासी लडाईउं में उलब जाएं आज मौका नहीं है कि हम एलेक्शन और सीट गिरें या हकूमत बनाने की बात करें आज अगर लोग हमारे तरफ देख रहे हैं तो उनका उनके नजरिये में सिर्फ एक ही चीज है कि क्या यह सियासी लीडर क्या यह पार्टिया एक साथ आके हमारी तशक्कोस हमारी पहचान हमारी जमीन को बचा पाउंडे और नहीं तो आज मैं बढ़गां की पांच सीटे नहीं गिन रहा हूँ मैं सिर्मगर के आठ या गांदरबल के दो या अनंतनाग की सीटे या बारामुला की सीटे या जम्मू की सीटे नहीं गिन रहा हूँ कि ये लड़ाई इसकिदार की लड़ाई नहीं है ये लड़ाई वजीर-व्यादर की कुल्सी की लड़ाई नहीं है लानत हो हम पर अगर इन हालात में आज भी हम इकनिदार की kul시 के पीछे भाग हैं लोग तभी हमें माफ नहीं करेंगे अगर आग भी हमारी नजर सेक्रेटेरियन कही रहे और हम इस सोच पर रहें कि कब हम उस दफ्तर में दुश्के उस कुर्सी को दुवारा हड़ा लेंगे हमारी लड़ाई अपने आग को बचाने के लिए हमारी तशक्कुस, हमारी पहचान हमारी शनाप हमारा आने वाला कल ये लड़ाई हुस्ते लिए है इन दिल्ली वालों में कोई हर्बा नहीं छोड़ा हमें कमजोर करने के लिए और बांटने के लिए काश जो अकल हमें अब आई है एक साथ काम करने की काश ये अकल हमें पहले आई होती शायद ये नौबत नहीं आती है मरकज ने बार बार ये कोशिश की कि हमारे आवाज यहां कमजोर हो जाए और उस कमजोर आवाज का नतीजा आज आपके सामने है हम बिखर गएं और इनकी साज़श पूरी हो गई हमारी आवाज कमजोर हो गई और उन्होंने हमारी पहचान मिला दी लेकिन आज भी वो लोग जो दिल्ली में कहते है कि हम ने जम्मू कश्मीर के साथ पांच अगस्त को ये सब किया इस रियासत को पूरी करा इस मुल्क के साथ मिलाने के लिए आज भी वो हमारे साथ फरक करते है ने जो मुझे बताईए कल जो जमीन के लें लें के कानून यहां बनाए गए इस से मजबूत कानून तो और रियासतों में है आज भी इस मुल्क का वाशंदा आजादी से हिमाचल प्रदेश में जमीन नहीं खरीच सबका लक्षवबी बांदमन निकोबार नागालेंड मेगाले सिखिम मैं कितनी रियासतों के नाम लू जहां इस मुल्क का वाशंदा जमीन नहीं खरीच सकता लेकिन पता नहीं हम जम्मू कुश्मीर के लोगों का फ्या पसूर है कि अंदा धून इजाज़त दी गई यहां लोगों को आने की और जमीन खरीदेने की और जब हम इसके खिलाफ आवाज उठाते हैं तो हमें कहा राता है आप एंटी नेशनल हो आप मुल्क के खिलाफ बात कर रहे हो जो हम बात कर रहे हैं वो इस मुल्क के आईन में ही तो दर्ज था जो हम से पांच अगस दो हजार उननीस को छीना वया वो किसी और मुल्क के आईन में दर्ज नहीं था वो इसी मुल्क के आईन में दर्ज था अगर जमू कश्मीर को वो खसूसी दर्जा नहीं दिया होता क्या पता उननीस सो सेंटालीस में क्या अगर कहानी बन जाती और जिन कानून को आज बढ़ने का काम हुआ उनकी शुरुवात National Conference ना आजादी के बाद नहीं हुई जिन कानून को पर्सों तहस नहस किया गया उनकी शुरुवात को महराजा साथ ने की थी जिस महराजा के मूर्ती के सामने पर्सों ही बीजेपी ने जन्मू में प्रोग्राम किया उसी महराजा साथ के कानून को इन लोगों ने पहस नहस किया और हम एंटी नैशनल ये धिल्ली वाले जब नागा लेंड वालों से बात करते हैं जिस नागा लेंड का लीडर ये कहता है कि ना हमें हिंडुस्तान का आईन मंजूर है ना हमें हिंडुस्तान का जंडा मंजूर है ना हिंडुस्तान की सैल्मियत मंजूर है उनके साथ तो आप बात्चीत करते हों उनका नाम को मैं आपके टीवी चैनलों के नहीं देखता हूँ ये कहते हुए कि ये जी देशद्रोई है एंटी नैशनल है लेकिन जब यहां के लोग अपनी जमीन को बचाने के लिए अपनी पहचान को बचाने के लिए अपनी शनाक्त को बचाने के लिए आवाज अठाते है तो सीधा कहते हैं ये तो मुल के खिलाब भगावत पर रहा है कल एक पार्टी के वर्करों को जमू में पुरमन तरीके से जलूज निकालने की इजाज़त दी जाती है इन नए जमीन के कानून के खिलाफ पुरमन तरीके से निकले नारे निकाले जलूज किया और गए वापस आज उसी तंजीम ने सिर्णगर में पुरमन तरीके से एक जलूज निकालने की कोशिश की और क्या किया आप वरकरों को उठाया कोठी बाद पुलीस थाने में बंद किया आखिरकार बताईए आप हमसे चाहते क्या हो क्या आप वाकरी चाहते हो कि हम मेंस्ट्रीम छोड़ दें जिस चीज के लिए हमने तीस साल यहां कुम्बानिया दी क्या आप चाहते हो कि हमों छोड़ दें कोई समझाए मुझे यह कहां पर लिखा है कि आईन के तहद पुरामन तरीके से अपना हकूक हासिल करना गैर कानूनी है या एंटिनेशनल है आगे हमारा ये सियासी माहूल किस तरह की करवट ले किस तरह के फैसले हमें लेने पे मजबूर करे किसी को नहीं कर रहा हूँ ग्या बता अल्ण त्मलण तयाला ने हमारे लिए क्या सूचा होता ही लेकि मेरे वालत साफ हमेशा कहते है और मैं इस बात को मान के चलता हूँ कि लाध ताल्ण ने जो भी सूचा होगा आख्रकार अच्छा ही सोचा होगा और कोई भी अच्छी चीज आसानी से हासिल नहीं होगी अच्छे चीज़ों को हासिल करने के लिए मुश्किल रस्ता अफ्तियार करना यह हमारी मजबूरी और हमारे करना पड़ता है और हम करेंगे हम करेंगे यह लड़ाई हम हारने के लिए तयार नहीं है